BPSC TRE का एग्जाम अब पूरी तरह से संपन्न हो चुका है, लेकिन इसके बावजूद जो छात्र सबसे ज़्यादा खोजने में जुटे हुए हैं उनका ये खोज है कि अब BPSC TRE का जो एग्जाम हुआ उसका क्या कट ऑफ हो सकता है, क्योंकि छात्र बहुत ज़्यादा संशय में है कि एग्जाम का लेवल जिस प्रकार से प्राइमरी में अप रखा गया था उसके अनुसार क्या कट ऑफ हो सकता है, और जो आज का एग्जाम था उसमें एसएसटी का एग्जाम पूरा ईजी दिया गया, ऐसा छात्र रिव्यू में बता रहे थे, जबकि वहीं पर साइंस वालों का कहना है कि पेपर को टफ रखा गया था। छात्र का संशय एक ही तरफ जा रहा है कि कट ऑफ क्या हो सकता है सभी पेपर्स के लिए, प्राइमरी के लिए क्या होंगे और हाई स्कूल वालों के लिए क्या होगा। यही जानने के लिए अभी हम रेलवे गुरु S k Jha सर के पास आए हैं, तो चलिए सर से बात करते हैं और जानते हैं तमाम चीज़ों को। अ, सर Ondutyofficial1 में आपका स्वागत है।
बहुत बहुत धन्यवाद।
सर सबसे पहले तो प्राइमरी में जो इस प्रकार का पेपर का लेवल रखा गया था, बहुत सारे छात्र ऐसा कह रहे थे एग्जाम के रिव्यू में कि जिस प्रकार से हमने सिविल सर्विसेज वाली एग्जाम दी थी bpsc की, आ, उससे भी टफ रखा गया था प्रीलिम्स एग्जाम से। सर क्या लगता है आपको, आप किस नज़रिए से देखे उसको और आपको क्या लगा सर?
देखिए, क्वेश्चन का स्टैंडर्ड स्तरीय है, इसमें कहीं से कोई दो मत नहीं है। अगर आपने कॉन्सेप्चुअली चीज़ों को नहीं पढ़ा है तो आपसे क्वेश्चन नहीं बनेगा। और ये बात, अ, bpsc के चेयरमैन साहब ने ऑलरेडी पहले कह दिया था कि क्वेश्चन स्तरीय होगा, क्योंकि आप शिक्षक बनने जा रहे हैं, आप दरोगा या पुलिस नहीं बनने जा रहे हैं, आप शिक्षक बनने जा रहे हैं, तो आपको स्टूडेंट से ज़्यादा आना चाहिए।
जी।
ये बात उन्होंने क्लियर कह दिया था। और आपको भी नहीं हड़बड़ाना है। अगर कट ऑफ, अ, क्वेश्चन टफ है तो कट ऑफ डाउन जाएगा, सबके लिए टफ था। ऐसा थोड़े है कि कोई जो है पहले से बहुत चीज़ें सीख के रखा था, एकाएक चीज़ें आई, सबके लिए आई, सबके लिए चीज़ें बदली, तो जो सब लोग फाइट करेंगे, आप भी फाइट किए हैं, तो कट ऑफ बहुत ज़्यादा जाने की संभावना नहीं है। कट ऑफ कम जाएगा, क्योंकि बहुत सारे जगहों पर तो हिंदी विंदी में आप देखिएगा कि सीट जितना है उससे कम एप्लीकेंट्स हैं, तो आपको एकदम टेंशन लेने की जरूरत नहीं है।
वहाँ तो क्वालिफाइंग हो जाएगा।
हाँ, क्वालिफाइंग हो जाएगा, जो क्वालिफाई कर जाएंगे उनका रिजल्ट हो जाएगा। तो आप एकदम टेंशन नहीं लीजिए, आप आराम से खा पी कर सुतिए। बहुत टेंशन ले लिए आप, बीएड को हटाओ, डीएलएड को जोड़ो, supremecourt में, अ, bpsc चेयरमैन, बहुत सारा टेंशन आपने झेला है, तो आप एकदम अब टेंशन नहीं लीजिए। टफ था तो सबके लिए था, कट ऑफ डाउन जाएगा सबके लिए जाएगा, आपके लिए भी जाएगा। जो बच्चे, अ, अच्छे होंगे, मेरिटोरियस होंगे, उनका रिजल्ट होगा ही। और जहाँ तक बात रही कट ऑफ की, तो कट ऑफ आपको, आप यही समझ लीजिए क्वालिफाइंग से थोड़ा ज़्यादा है रहने की संभावना है, क्योंकि सीट ही इतना ज़्यादा है। 55 से 65 नंबर ये मेल कैंडिडेट का कट ऑफ रहेगा, और फीमेल का कट ऑफ जो है वो आपको 50 से 60, थोड़ा घट भी सकता है, इट में भी 45 से 60, तो इस रेंज में कट ऑफ रहने की संभावना है। और उम्मीद करेंगे कि आप लोग अच्छे शिक्षक बने और हमारे बिहार को एक नई दिशा और दिशा दें।
सर आपने कट ऑफ बताया कि 55 से 65 के बीच, और सभी ऐसा बता रहे हैं कि 65 से ज़्यादा नहीं जाना चाहिए। लेकिन एक चीज़ और है सर कि अगर बीएड वालों के साथ अगर परिस्थिति आती है कि चेयरमैन ने भी कहा है कि उसका रिजल्ट होल्ड कर दिया जाएगा, अगर उनका रिजल्ट होल्ड कर दिया जाता है तब आप सर क्या खलबली देख रहे हैं आप रिजल्ट लिस्ट में?
देखिए ये जब उनका रोका जाएगा तभी कहीं कट ऑफ है, अगर उनको नहीं रोका जाएगा तो दस नंबर बढ़ जाएगा कट ऑफ। ये जो कट ऑफ अभी हम आपको बता रहे हैं कि उनको रोका जाएगा तब का ये कट ऑफ है, अगर नहीं रोका जाएगा तो दस नंबर कट ऑफ बढ़ जाएगा। इसमें कहीं
अगर बीएड वालों का रिजल्ट नहीं रोका जाता है तब पैंसठ मैक्सिमम मार्क्स आप बता रहे हैं।
मैक्सिमम जब बीएड वालों का रोक दिया जाता है तब, अगर उनका रिजल्ट नहीं रोका जाता है, प्राइमरी में भी उनको अलाउ कर दिया जाता है, तो फिर कट ऑफ दस नंबर बढ़ जाएगा प्राइमरी, पैंसठ से पचहत्तर चला जाए, सत्तर बहत्तर के आसपास का कट ऑफ तब बनेगा।
हम्म। फिर पैंसठ से पचहत्तर चले
दस नहीं बढ़ेगा तो कम से कम सात आठ तो बढ़ ही जाएगा। तो इसलिए अभी मैं जो बता रहा हूँ, supremecourt का जो निर्देश है उसका अगर अनुपालन होता है तब की बात मैं बता रहा हूँ।
जी।
और तब मेल के लिए पचपन से पैंसठ और फीमेल के लिए पचास से साठ, पैंतालीस भी जा सकता है नीचे।
नीचे। पेपर का लेवल सर इतना टफ होने के बावजूद सर आप <laughs> इतना रिजल्ट में फ्लक्चुएशन हो सकता है बीएड वालों के आने से।
एकदम सात नंबर का फ्लक्चुएशन एकदम दिखाई देगा आपको, क्योंकि वो ग्रेजुएट हैं, ग्रेजुएट हैं तो छह से सात क्वेश्चन तो वो एक्स्ट्रा बनाएंगे ही बनाएंगे, इसमें कहीं से कोई दो मत नहीं है। आप भी जानते हैं डीएलएड वालों का क्या सिचुएशन है, बीएड वालों का क्या सिचुएशन, पाँच सात नंबर का गैप तो वो हर हाल में जंप मारेंगे, तो उतना तो आपको लेकर चलना होगा। लेकिन ऐसा होगा नहीं, माननीय supremecourt ने तीखी टिप्पणी की है इस पर, तो कहीं से भी ये होने की संभावना दिख नहीं रही है। लेकिन सरकार है, सत्ता है, हो सकता है बीएड वालों का सीट ही बढ़ा दिया जाए, कुछ ऐसा करे तो अलग बात है। हो सकता है उनकी मंशा अगर क्लियर रहती तो कहीं ना कहीं वो स्ट्रिक्टली बीएड वालों को मना कर देती, लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया। हो सकता है कुछ ना कुछ लेकिन परंतु आगे देखने को मिलेगा।
बिल्कुल। कट ऑफ पर छात्र अब बहुत ज़्यादा जा रहे हैं सर, लेकिन अभी जो आज का एग्ज़ाम संपन्न हुआ, प्राइमरी के बाद जब आज हाई स्कूल का एग्ज़ाम संपन्न हुआ, तो इसमें बहुत सारी ऐसी सब्जेक्ट है जैसे कि हिंदी हो गया सर, उसमें सीट्स ऐसे कम विद्यार्थी है, लेकिन एसएसटी जहाँ पर सबसे ज़्यादा कंपटीशन है सर, तो उन छात्रों को आप क्या कहेंगे? उसका पेपर भी ईजी आया था।
देखिए एसएसटी वालों का कट ऑफ ज़्यादा जाएगा, क्योंकि आज जितने भी बच्चों से हमने बात की है, आपने भी बात किया होगा, उनका पेपर थोड़ा आसान था साइंस वालों के बनिस्बत।
जी। साइंस वाले
साइंस थोड़ा टफ था, लेकिन एसएसटी वालों का पेपर थोड़ा आसान था, तो इसलिए थोड़ा सा उनका कट ऑफ जो है ज़्यादा जाने की संभावना है, लेकिन बहुत ज़्यादा नहीं जाएगा, सात से आठ नंबर बहुत हो गया। इसमें सब लोग थोड़े फॉर्म भरे हैं, इसमें उन लोगों ने फॉर्म भरा है जो लोग चार पे एक का कंपटीशन है, बहुत ज़्यादा का कंपटीशन है नहीं, तो इसलिए बहुत ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा।
जी। इसमें भी चार पे एक का कंपटीशन ऐसा चार पाँच पे।
कट ऑफ पे पाँच छः नंबर का इधर उधर हो सकता,
हाई स्कूल वालों में जिसका एग्जाम ठीक ठाक गया है बस।
बस वही पाँच से छः नंबर का इधर उधर होगा cut off.
चलिए सर, बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने सर इतना इंपॉर्टेंट टाइम।
Thank you very much.
तो हमारे साथ S k Jha सर थे, जिन्होंने बताया कि किस प्रकार से कट ऑफ बीएड वालों के रिजल्ट रोकने से प्रभाव प्रभावित हो सकता है और बीएड वालों का अगर रिजल्ट दिया जाता है तो उस स्थिति में क्या हो सकता है। बाकी आप क्या सोचते हैं, आपने कितने नंबर गेन करे हैं, आपने कितने सही सही बनाए हैं परीक्षा में, कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए और मिलेंगे आपसे एक और हेल्पफुल सेशन में। जय हिंद।